हेलो एवरीवन स्वागते आप लोगों का मेरे यूटूब चैनल LWD जॉप में कोकिला वेन दीरूबाई अम्बानी रिलाइन्स फाउंडेशन स्कूल से टीचर्स की वेकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया गया है इसके अलावा आदर स्टाफ की भी वेकेंसी है लगवग सभी पोस्ट में सभी विश्यों में वेकेंसी है पोस्ट की यदि हम बात करें तो प्राइमरी टीचर, ट्रेंड ग्रेजुए टीचर, पोस्ट ग्रेजुए टीचर में लगवक सभी विशे इसके साथ में wise principal, headmaster, headmistress, counselor, special educator, HR manager, office assistant बहुत सारे जो हैं पोस्ट और बहुत सारे subject to teachers vacancy के तो यहाँ पर अगर आपका selection हो जाता है salary काफी अची रहती है हर बार vacancy का notification यहाँ से जारी होता है इनके कई जो स्कूल है अलग-लग राज्यों में है आप सभी जानते है Reliance Foundation स्कूल के फिलाल जो vacancy है कहां से जारी की गई है कैसे apply करना है कोई fees नहीं है बिलकुल निशोलक जो है आप लोग आविदन कर सकते है salary जो है 73 commission के according रहेगी साथ में accommodation जो है जो भी outstation candidate रहेंगे उनको मिलेगी तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहले जो है मैं आप लोगों को official website पर कैसे apply करना है step by step सारी चीजे समझिएगा तो official website पर चलिए है Reliance Foundation School और यहाँ पर आपको जैसे ही home page पर आएंगे career opportunities नजर आएगा आपको ठीक है इस पर click करना है आपको और आपके सामने notification होगा apply करने का option भी होगा ठीक है इसको cross कर लेंगे अगर तो आप जो है school के बारे में जान सकते हैं school की जो building है वो इस तरीके की है जहाँ पर भी आप form apply करते हैं उस school के बारे में अच्छे से जान लें और वैसे भी reliance foundation school काफी अच्छे है 7P commission के according ही जो है यहाँ पर जैसे government pay skill रहती है उसी के according salary भी जो है teachers की हाँ रहती है यह जो है to apply for staff position प्लीज click here सबसे उपर ही apply करने का option है इस पर click कर लेंगे आप और उसके बाद आपके सामने जो form होगा इसे फिल करना है कोई fees नहीं देनी है सबसे पहले personal detail फिल करेंगे education detail फिल करनी है employment detail teaching experience अगर है तो इस पर click करके उसे फिल कर लेंगे address detail जहां पर भी फिलाल पढ़ा रहे थे तो current salary detail professional reference दे सकते हैं ठीक है जब आपका पूरा fill हो जाएगा उसके बाद यहां पर submit का option है left side में बस last में submit आपको कर देना है जिन पर red mark है तो उनको तो आप बिल्कुल भरेंगे उनको भढ़ना compulsory है उनको आप नहीं छोड़ सकते आप जैसे यहां पर other लिखा हुआ है तो other को आप छोड़ सकते हैं if others ठीक है इसको आप छोड़ सकते हैं और subject जो है यहां second number पर है आपको सभी subject देखेंगे यह सभी subject है आपका जो भी subject है PRT में, TZT, PZT में जिसमें भी आप apply करना चाते हैं subject यह सभी है तो इन में आप अपना subject देखेंगे और चूज कर लेंगे ठीक है history है, English है, जो भी आपका subject हो इस तरीके से आपको fill कर लेना है और last में जो है left side में submit का option है इस पर click करेंगे आप चलिए देख लेते हैं notification अप्लाए करने के लिए क्या करना होगा salary मैंने आप लोगों को बता ही दी सबसे नीचे जो बताया गया है कि यह जो है 7P commission recommendation इनका जो package काफी अच्छा रहता है accommodation for deserving outstation candidate जो भी भारी राज्य के candidate होंगे तो उनको रहने की सुविदा भी जो है provide होकी जो भी interested candidate होंगे तो apply करने के लिए यहां पर आप लोगों को यह जो official website का career section है इस पर जो है आपको जाना है वो मैंने आपको पहले भी बता दिया है और link आप लोगों को इसी वीडियो क के नीचे description box में मिल जाएगा ठीक है email address जो है आपको सबसे नीचे दिखेगा और पूरा address यह school जो है कहां है तो जामनगर गुजरात में यह है तो इनके जो school है वो पूरे भारत में अलग-अलग state में है Reliance जो है आपने आप में ही जो है बड़ा नाम है सबसे पहले wise principal for primary school तो इसमें post graduation B.Ed के साथ में 10 से 12 साल का अनुभव होना जरूरी है जो higher post है तो उनमें अनुभव जादा मांग रहे है ठीक है बाकी कुछ post ऐसी है जापर कोई अनुभव नहीं जैसे pre primary teachers के लिए primary teachers के लिए कोई अनुभव नहीं है ठीक है T.G.T. के लिए P.G.T. के लिए भी कोई अनुभव नहीं headmaster, headmistress और middle school के लिए इसमें 8 से 10 साल का अनुभव है assistant headmaster या headmistress के लिए जो की pre primary school में तो pre primary का आपके पास diploma डिगरी साथ में 5 से 7 साल का अनुभव ठीक है और यह अनुभव जो है आपका किसी भी school का रहा हो assistant headmaster and headmistress primary school के लिए त इतनी higher आपकी post होगी उतनी ही salary अच्छी होगी आपकी, pre primary teachers में qualification आप देखें, graduation या post graduation आपकी जरूरी है और pre primary level का diploma या degree, primary teachers के लिए भी जो है 12th नहीं, post graduate या graduate और साथ में beard, tat या seated जो है बिल्कुल नहीं मांगा जा रहा है, tct के teachers सब भी विश्यों में vacancy है चाहे primary teachers के ल graduation की साथ में beard और post graduate teacher in all subject इसमें beard चाहिए, post graduate के साथ में, उसके बाद robotic teacher की vacancy है, office assistant की vacancy है, 2-3 साल का अनुवव होना चाहिए, graduation के वल मांगी जा रही है, HR manager का जो पद है उसमें graduate या post graduate, diploma आपका HR में, इसमें जो है अनुवव चाहिए, 5-7 साल का, 5-6 या 7 साल का, IT executive में भी जो है 2-3 साल का अनुवव आपका होना चाहिए, computer science से आपने किया हो, IT manager के लिए post graduate या graduate साथ में diploma, information technology या computer science में, इसमें भी अनुवव चाहिए, senior librarian के लिए भी अनुवव चाहिए, library में आप post graduate हो, counselor के लिए, कोई अनुवव नहीं मांगा जा रहा है, post graduate आपका psychology म और साथ में counseling का diploma, अगर आप graduate हैं, तो post graduate diploma, counseling psychology में, special educator के लिए, special education में आपका beard, activity teacher में art, craft, music, dance and drama, तो इसमें graduation या post graduation आपकी in subject में हो, ठीक है, तो ये पूरी vacancy, और दुबारा से बता देती हूँ, कि ये जो email address है, नीचे, careers.kdarfs.adu.in, ठीक है, बहुत ध्यान से जो है form भरना है, आपको fees नहीं देनी है, आराम से जो है भरें, अब आप देखें, ये जो notification है, इसमें last date इनोंने नहीं दी है, अंतियम date क्या है, वो इसमें show नहीं है, तो मेरा ये मानना है, अगर आपका subject यहां आपको दिख गया है, qualification है, जो जल से जल जो है, आप लोग अपलाए कर दें, पीस तो नहीं है, लिंक आप लोगों को share कर दिया जाएगा, इसी वीडियो के नीचे description box में, जामनगर गुजरात में फिलाल वेकेंसी है, इनके और जो school है, वो अगर और भी राज्यों से वेकेंसी जैसे ही आती है, तो आप लोगों को सूचित किया जाएगा, वीडियो के माध्यम से, जो भी information दी जाती है, वो बिल्कुल सटीक और सही होती है, official website पर जाकर ही हम सारी चीज़न चैक करते हैं, मिलेंगे next video में, thank you